पाकिस्तान के रोस्ट वीडियो के उपर दो की बहुती जबरदस्त होने वाला है दोस्तों वीडियो का टाइटल रहने वाला है पाकिस्तानियों ने लहौर में जर्मन टूरिस्ट की की ऐसी खातिरदारी तो दोस्तों खातिरदारी से आप समझी गए होगे कि इन लहौरियों ने इन पाकिस्तानियों ने किस तरह से उसकी खातिरदारी किया होगा और उसे कितने ही सार आँखों में बठा के रखा होगा तो चलिए दोस्तों ये वीडियो देखते हैं और रोस्ट का आनंद लेते हैं और उसके बाद देते हैं अपना प्यारा सा रियक्शन तब तक आपको वीडियो पसंद आया तो फटा फट से एक लाइक जरूर ठो किएगा आये गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं तो चलिए शुरू करते हैं हम तो वैसे भी बड़े पेशन्स वाले महमाननवाज लोग हैं हम तो महबद करने वाले लोग हैं हम खयाल रखने वाले लोग हैं आप देखिये ना जहां कहीं मौका मिला और एरको इसके बारे हम गाइस बात कर रही हैं वह वैसे दकेती की तरह दकेती की है दकेती की है कि डॉल्फंक कबदत के लिए कहा तो वह ने डॉलर मांग लिये महमान ना जाओ मादी हम बड़े चड़ करते हैं हमें कुछ नहीं होगा हम कहें वह भी होता यहां ही हो गया है कैसे हसरा है दान निकाल लाग जाज बना इस लेवल की महमान नावाजी किसी ने नहीं दिख करते हैं हाँ ऐसी महमान नावाजी सिर्फ पाकिस्तानी ही कर सकते हैं तुम ने क्या उखाड लेते तुम उसका और तुमने क्या उखाड लिया करते तो तुम चोरी चकारी डखेती लूट मार यह हो सई सुन रहे हैं आप आगे सुनते जाएं एक तरफ यह हवाला देते कलमे का अगर तुम सरिया के अकोर्डिंग चलो ना तो पूरा पाकिस्तान हो जाए और आदे बिना मुंडी के यह होता रहा ना होता है बिल्कुल होता है फिर लोग क्या करें बूखे तो नहीं मर सकते इसलिए उनको यह काम करना बढ़ता है वाह ओविएसली पूरिजम यह हो जाएगा बात यह है कि पूरी दुनिया में ऐसे गंदे अंडे जो है न पाकिस्तान का मजाक उड़वा रहे हैं आप लोग हमारा जो ग्रीन पासपोर्ट जापी देखा जाता है वो कहता है इसको परी उतार लो इसको साइडवे कर तो यह मैं कहता हूं इंतहाई दूप की बात है अब मसला के है वह ऐसा कि जर्मन को पाकिस्तान में घूमने की साइकल से घूमरादा बंदा पाकिस्तान में लाहूर एरपोर्ट के पास अपनी कैंपिंग कर रहा था प्र तान के सो रहा था अब आपको तो लाहुरीयों का पता ही है लाहुरियों के हा मताब यह कहते हैं यह कौन सा टाइम ज़स होने का तो डिकेट आते हैं बाई जान ग बसक्राब काुचा पाकिस्तान में तोचा की शुट्साइभी li अगदीद कुछ दो डॉलर्स में दो फिर मैं आपके मदद करूंगा पुलिस हमारा यह मैसीज देरी दुनिया को मैं यह कहती हूँ कि लाना तैंट पर बिल्कुल आपको पता है यह जो हमारे मुलका हाल है अखी बात नहीं है कहते हैं हम बड़े फैर जो है नो भुशाम अदित करते हैं लोगों को हम बड़ा प्यार देते हैं мो न लोगों को इब प्यार निया है किसे हैं छब्यार या किया करते हैं है ये नला नहीं ह बोद्देस्ग है मेरे पूरी दुनिया पाकिस्तान का नंगा नाच देख चुकी है तो इस जरह से चड़ी फटने पर तुम क्या रोना रो रहे हो कि इमेज खराब हो जाएगी तुमारी कोई इमेज है इसके लिए पुलीस को काम करने चाहिए कि पुलीस एक्टिव रहे इंडिया वाकिफ है तुमारी काली कर्टूतों से वैसे तुम आतंकवादी भेजते टाइम नहीं सोचते कि इंडिया को पता चलेगा कि हमने आतंकवादी भेजी है तो क्या सोचेगा है एक वीडियो वाइरल होने से ड्र लग रहा है क्या पाइस को इन्वेस्टर आएगा मुलक के अंदर इन्वेस्मेंट करेगा सवाल ही पैदा नहीं होता है कोई भी नहीं आएगा वो तो बलके यह देख के कोशिच करेगा चलाना ही है आगे बढ़ते हैं किसे देखते हैं कि यूई ने भी वीज़े बन की हैं दूसरी तरफ हम देखते हैं इंडिया की तरफ लोग ज्यादा अट्रेक्ट होते हैं वीज़े टूरिस्ट जाते हैं वहां पर आप देखेंगे लाखों की इसाफ़ से डेली चाता तो उसको भी हम जीने नहीं दे रहें यही तो क्यामत है तूरिजम के इसाफ से खाली यूए नहीं है और भी स्पोट्स हैं जिस तरह मालदीव्ज हो गया या मलेशिया हो गया वहां पर भी टूरिजम स्पोट्स हैं लेकिन पाकिस्तान में जो नेचरल ब्यूटी है मेरे खाल से वह उसके कंपेरिंस में और कोई नहीं तुहारे जो दिमाग के ब्यूटी है ना वो तो सब को पता है कितनी गंद बरी हुई है बदबूदार नेचरल ब्यूटी के साथ साथ लोगों के एकला की ब्यूटी पहले फस्स प्रियोटी होती है यह जो आला जब बाह सब कुछ बस अला तवक्तल ही चल रहा है यह हमारे मुलत का नाम बदनाम किया है ऐसे इनको करना नहीं चाहिए था लेकिन यह है कि नेक्स टाइम कोई भी हमारी कंट्री में अगर आता है ना तो ऐसा कोई इशू नहीं है तो यह हुआ है इनके साथ और उसके बाद हम कहते ह आईे जी आईे पाकिस्तान घूमने आई यह यहां पर आपको बड़ी बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी बहुत बहुत एरिया जैसे है जहां पर आपको जाना चाहिए टॉरिसम को जी हम प्रोमोड कर रहे हैं यहां यह अपर यह तो शुकर करें कि के यह टील पी इसे देशंब को सब्सक्राइब बीधा करें तो वह पहले हो चलते को लूड लेटे यह तो पिछी आपया कुछी नहीं को लूटा जा रहा है ये इस चीज़ को ऐसे जस्टिफाई कर रहे हैं कि भई इनके देश में गुर्बत है, बुखमरी है, गरीबी है, बेरोजगारी है, ब्रश्टाचारी है, इसलिए ये लूट मारी करेंगे अब इस जर्मन टूरिस्ट की ये महमान नवाजी दे कर क्या किसी टीम को इनके या खेलने आना चाहिए, बिलकुल नहीं, मैं तो बोलती हूँ, चैंपियन्स ट्रोफी की जो मेजबानी है न, वो ही इनसे छीन लेनी चाहिए, इस लाइक ही नहीं है ये, तो आज का वीडियो बस इतना ही आप अपना ख्याल रखना जै हिन्स मत दे मातरम भारत मतों की जै योयो किटू भाई, योयो किटू भाई, तो गाइस वीडियो जो है वो खतम हो गया हो, काफी बढ़िया वीडियो होता, बहुत अच्छी तरीके से पाकिस्तान को रूष्ट किया इस वीडियो उपर से अगर कोई सोचता अब यह कि चलो वहां पर ग्राउंड रियालिटी देखने के लिए जाते हैं, वहां पर भाई कुछ तो होता ही है, हर किसी के पास गया आदमी तो तो मुसके साथ इसी बस सलूकी कर रहे हो, उसके साथ बत्तमीजी कर रहे हो, उसको लूट रहे हो किया जस्टिफिकेशन है, क्या इलोजिकल बात कर रहे हैं यह लोग, कोई लोजिक नाम की चीज़ है की नहीं है, और उसके बाद इन लोगों ने अभी एक बहुत ही घटिया हरकत की हुई है, जो हमारे आख, जम्मु में इन लोगों ने इन लोगों ने आपने एसेजि कमा पेंडु पेंड़वं केुपन के आपने भारत में भेजाए और बोला किया है कि आतन्की है वो और ?"इन लोगों को क्या लग रहा है और भेजदेंगे यहां पे और फों कि इंडियन開फी दरता हरे जिक की भाई कोई केक है आके काट के चले जाएंगे 600 लोग भी जितने भी आये हो जो मैंने इन स्टोशल मीडिया में देखा वो मैं बोल रहा हूं 600 लोगों को बताया गया कि दाखिल कराया अब वहां पे आए अपने मोटा बाई अमिश्या उन्होंने भेज दिया अपनी पैरा इस पेसल इसको उतार दिया उन्होंने ग्राउंड लेवल पे अब जाओ चिलाते रहो जान देजेंगे इसके लिए क्या बात कर रहे हैं अब उनको भागने की जगा नहीं मिल रही है आये तो थे वो लोग जम्मू में लेकिन जम्मू भी अपने भाई लोग हैं वहां पे वो लोगो तोरान जाके बता दिया अपनी सेना को आओ फिर लो आओ प्रसाद बट रहा है सब लोगों को मिलेगा थोड़ा थोड़ा प्रसाद सब लोग जाके ले करके जाएंगे और वहां जाके अपने अबूओं को अपने आकाओं को बताना कि बहुत बढ़िया तरीके से हमको प्र नादानी पर हसी आती ही कि यह लोग सोच किसको सोच रहे हैं तुम्हारे हैं दो टाइम की रोटी की भुख मरीज है और तुम यहां इंडिया वालों को मार के जाओगे इतने गरीब है आई एमे बेल आउट पे बेल आउट पैकेज देता जा रहा है तुम लोगों कि यह वर् में इतना ही दम है इतना ही ज़्याद लड़ना है तो आके कभी हमारी आर्मी से आमने सामने लड़ लो तुम लोगों को तुम लोग क्या लगता है कि भारत की intelligence जो service है वो इतनी ज़्यादा fail है कि तुम लोग कुछ लोगों को घुसा हो गया हम लोगों को पता नहीं चलेगा भाईया वो तुम लोग अपने देशे बैठे बैठे क्या करते हो वो भी सब पता रहता है आज कल इतनी ज़्यादा network फैले होते हैं लोगों के तो तुम लो की जो हरकते हैं उसको देखते हुए roast होना चाहिए और बहुत ही ज्यादा अच्छा roast होना चाहिए बाकि आप बतेए गाईस की आपको वीडियो कैसा लगा आपको ये roast कैसा लगा एक बार अपने इंडियान आर्मी के लिए comment box में जय हिंद जरूर लिखके चाहिएगा बाक हुआ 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 है